क्लिक ऑन दी सब्सक्राइब बटन तो सब्सक्राइब तो और चैनल प्रेश बेल आइकन आन दी यूटूब अप अद नेवर मिस अनादर अपडेट हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सब का हमारे यूटूब चैनल स्टेडी स्किल्स सक्सेस पर तो फ्रंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CISF Head Constable की vacancies को लेकर जो 2019 में निकली है और उसके application form जो है वरे जा चुके हैं तो उसका पहला step रहेगा PST याने की Physical Standard Test तो क्या होता है इसमें, क्या होती है इसकी process इस सब के बारे में डिटेल में चर्चांगे करेंगे हम इस वीडियो में तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंतक जिन्मी स्टूडेंट्स ने जो इसका CISF Head Constable का form फिल किया है उनके लिए ये भहुती मैतपुन्ट वीडियो है क्योंकि exam का पहला step ही PST रहेगा पहला step पहुगा Physical Standard Test उसके बाद होगा Document Verification उसकी वीडियो है वो मैं आज कल में आपको दे दूँगा और उसके बाद third step रहेगा आपका written exam तो सबसे पहले रहेगा आपका PST Test Physical Standard Test तो देख लेते हैं कि क्या होता है इसमें क्या रहेगी इसकी process तो चलिए चलते हैं सीधे उस image की तरफ तो ये वो image है physical standards की जो CISF Board ने एक notification के द्वारा students को परदान की थी इसमें category wise आगे male की height और chest का लिखा हुए है और उसके बाद female की height और chest के बारे में बताया हुए है कि students को physically fit रहने के लिए इतना उनका जो physically maintenance है वो होना चाहिए तो क्या है वो देख लेते हैं सबसे पहले category इसमें ST category के students क को छोड़ कर बाकी सभी categories के students को लिया गया है जैसे unreserved reasons, OBC, basic students इन students की इन तीनों categories के students की height कितनी होनी चाहिए तो minimum height होनी चाहिए आपकी 165 cm उसके बाद chest, male की बात करें सबसे पहले, उसके बाद chest तो chest आपकी होनी चाहिए 37 cm, फुलाने के बाद आपकी chest होनी चाहिए 82 cm, यानि कि आपकी chest का 5 cm फुलाव होना चाहिए, समझ गई होंगे SC, OBC और unreserved reasons students के लिए, यह होगी male की, उसके बाद female की, जो यह reason है उसमें female की height कितनी होनी चाहिए, तो 155 cm की height होनी चाहिए, और female की chest कितनी होनी चाहिए, तो chest के बारे में, इसमें female का कुछ भी नहीं बोला गया है, उसके बाद STK students, उसके बाद आते हैं, STK students, तो STK students में male की height होनी चाहिए 162.5 cm, और height 162.5 cm, chest की बात करेंगे, तो chest होनी चाहिए 76 cm, और फुलाने के बाद कितनी होजी चाहिए 81 cm यानि कि फुलाव मिनिमम आपका 5 cm का होना चाहिए उसके बाद इन सब रिजन्स को छोड़ कर अधर कोई भी रिजन्स बचते हैं जैसे नीचे दिया गया है आपका उन में आपकी हाइट होनी चाहिए 162.5 cm चेस्ट होनी चाहिए आपकी 37 cm फुलाने के बाद 82 cm यानि कि मिनिमम 5 cm आपका फुलाव होना चाहिए मेल का हो गया उसके बाद फीमेल की बाद करें 150 cm की आपकी हाइट होनी चाहिए और चेस्ट की बाद फीमेल की कहीं भी नहीं की गई है यह सब प्रोसेस होगी आपकी फीजिकल स्टेंडर्स को लेकर लेकिन स्टूडेंट का एक और डाउट रहता है कि इसमें सर बेट का नहीं बोला गया है हाँ जो CISF बोर्ड है उसने अपने नोटिफिकेशन में कहीं भी स्टूडेंस के यानि की मेल के और फीमेल के वेट का जो जिकर है वो कहीं भी नहीं किया है लेकिन आपको अपने फीजिकली मेंटेनेंस के अधार पर वेट का जो पता है वो होना चाहिए निचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक के दवारा मैंने हाइट के आगे वेट की प्रोसेस वेट जो है लिख रखा है कि मिनिमम आपकी ये हाइट है तो मिनिमम आपका ये वेट होना चाहिए तब ही आप फीजिकली फिट जो है वो माने जाएंगे यानि कि आपकी अगर 165 cm हाइट है तो उसके आगे वेट जो लिखा हुआ है तो उतना वेट आपका मिनिमम जो है वो होना जरूरी है तब ही आप फीजिकली फिट हो सकते हैं तो ये था आज का फीजिकल स्टेंडर्स के बारे में कुछ information उसके बाद फिजिकल पिएस्टी जो आपका हो जाता है उसके बाद प्रोसेस रहती है document verification की तो उसका एक अलग से वीडियो मैं आपको बना के दे दूंगा आज कल में उसको भी मैं आपने YouTube चैनल पर upload जो है वो कर दूंगा तो बने रहे हमारे साथ हमार भी इसके बारे में कुछ knowledge हो सकते हो सके और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ पैल आइकन को प्रस कर लें ताकि आपको आने वाले न्यू अपडेट्स के जो notification है वो टाइम ट कर लेश्ट